Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आरिफ और आप देख रहे हो मेरे यूट्यूब चैनल mix Tuber. और इस वीडियो में मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ ये Wipro का smart led bulb. सो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को।
सो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को दिखा देता हूँ कि बॉक्स कंटेंट जो है वो क्या क्या मिलता है आप लोगों को। तो वैसे मैं बल्ब तो एक महीने यूज़ कर चुका हूँ, तो इसीलिए मैं रिव्यू बना रहा हूँ। और जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे मिलता है आपको क्विक स्टार्ट गाइड, और इसके अंदर आपको पेयरिंग करने का तरीका मिल जाएगा और, और भी तरीका दिया गया है, आप पढ़ सकते हो इसको। वैसे मैं इसको साइड में रखता हूँ और बॉक्स को इधर ही रख देता हूँ और मैं आपको बताता हूँ इस बल्ब के बारे में। फ्रेंड्स, ये बल्ब के बारे में बोलने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखा देता हूँ। ये जो बल्ब है ये नॉर्मल बल्ब है, ये भी 9 वाट का है और ये भी 9 वाट का है, लेकिन साइज़ डिफरेंस आप देख सकते हो, बहुत ही ज़्यादा साइज़ डिफरेंस है, क्योंकि इसमें जो ये पार्ट है इसमें आपको वो मिलता है सर्किट में ब्लूटूथ और वाईफाई दोनों मिलता है, तो इसलिए ये थोड़ा साइज़ में बड़ा है, लेकिन ब्राइटनेस अगर मैं बात करूँ तो लगभग बराबर ही है। तो इसको मैं साइड में रखता हूँ और बात करता हूँ इसके बारे में। सो गाइस, जैसा आप देख सकते हो इसका जो डिज़ाइन है वो नॉर्मल एलईडी बल्ब की तरह ही है, कोई खास नहीं है वैसे। और इस तरफ भी अगर आप देखोगे तो आपको बिल्कुल नॉर्मल एलईडी बल्ब जैसा ही लगेगा, सिर्फ साइज़ में डिफरेंस है। और इसका फीचर्स के बात करूँ तो इसमें आपको ब्लूटूथ, वाईफाई सब कुछ मिल जाता है और ये आप Wipro ऐप से भी कंट्रोल कर सकते हो। जैसे यहाँ पे सब मेंशन है, आप देख सकते हो। आप ये ऐप गूगल प्ले स्टोर और एप्पल ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो और ये आप अमेजन Alexa और गूगल असिस्टेंट के साथ ही भी यूज़ कर सकते हो आराम से। और थोड़ा इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ। जैसा आप देख सकते हो कि इसका कलर जो है आप चेंज कर सकते हो और ये R G B sixteen million colour के साथ आता है और इसका ब्राइटनेस लेवल 10 से लेके 100% तक आप कर सकते हो और आप शेड्यूल भी कर सकते हो। जैसे कि आप ये लाइट बेडरूम या तो ड्राइंग रूम कहीं पे भी लगाया, लेकिन आप चाहते हो कि कोई स्पेसिफिक टाइम में ये ऑफ ऑन होता रहे तो आप वो भी कर सकते हो। नहीं तो आप अगर आपके घर में बहुत सारा ये Wipro का बल्ब है तो आप ग्रुप में भी एक साथ कनेक्ट कर सकते हो। और भी बहुत सारा फीचर्स है इसका, जैसे छोटा सा फीचर्स मैं आप लोगों को बता, बता देता हूँ। अगर आप मानो कि लाइट ऑन करके चले गए कहीं पे और आपका बल्ब वाईफाई में कनेक्ट है, तो आप Wipro स्मार्ट जो एप्लीकेशन है वो आप कहीं से भी उसको ऑफ या ऑन कर सकते हो। ऐसे ये तो था इसका थ्योरी पार्ट। अभी देखते हैं प्रैक्टिकली कि ये कैसा काम करता है, वो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। तो मैं इसको यहाँ पे कनेक्ट कर लेता हूँ।
और ये अभी कनेक्ट हो चुका है। मैं पावर भी दे दिया इसको और ये कनेक्ट हो चुका है। अभी मैं दिख, दिखाऊंगा आप लोगों को। तो उससे पहले मैं बाकी लाइट ऑफ कर देता हूँ। बाकी लाइट मैंने ऑफ कर दिया, फिर भी थोड़ा बहुत लाइट आ रहा है और साथ में नॉइज़ भी आ रहा है, तो माफ़ कीजिए उसके लिए। तो पहले मैं क्या करूँगा, ये मैंने Alexa के साथ कनेक्ट किया, इसका माइक ऑन करके अभी दिखाते हैं आप लोगों को। Alexa turn on light.
Okay.
तो जैसे आप देख सकते हो ये लाइट ऑन हो गया। Alexa change the light colour to blue.
Okay.
तो देखिए ये पूरा ब्लू बन चुका है अभी। Alexa change light colour to green.
Okay.
Alexa change light colour to red.
Okay.
तो जैसे आप देख सकते हो ये मतलब कलर ऐसे वॉइस कमांड से चेंज होता रहता है। और थोड़ा फीचर्स आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। Alexa decrease light brightness to 50%।
Okay.
ये डिक्रीज हो गया। ऐसा आपको पता नहीं चल रहा होगा, दूसरा लाइट में आपको पता चलेगा। Alexa change light colour to green.
Okay.
Alexa decrease light brightness to 10%।
Okay.
तो आप देख सकते हो कि कितना ज़्यादा डिफरेंस है। अभी आप देखना कि कितना ब्राइट होता है ये। Alexa increase light brightness to 100%।
Okay.
तो ये पूरा ब्राइट हो चुका है। और मैं एक बात मेंशन करना चाहता हूँ, अगर आप वाइट करने के लिए बोलते हो तो ये वार्म वाइट करता है, ये कूल वाइट में नहीं रखता है। Alexa change light colour to white.
Okay.
तो देख, जैसे आप देख सकते हो कि ये पूरा वार्म वाइट है। अभी मुझे बोलना पड़ेगा, उसके बाद ही ये कूल वाइट में लाएगा। Alexa change light colour to cool white.
Okay.
ये अब देख लीजिए, ये मुझे पता नहीं ये ग्लिच है या क्या है, लेकिन ये दोनों के साथ होता है। अगर मैं गूगल असिस्टेंट के को भी बोलूँगा फिर भी वो यही करता है। सो गाइस, इसका जो मोस्ट इम्पोर्टेंट फीचर्स है जिसके लिए मैं इस बल्ब को बाई किया था वो है म्यूज़िक सिंक। तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि ये जो फीचर्स है वो कैसे काम करता है। तो ये रहा बल्ब, ये ऑन हो चुका है और इसका जो म्यूज़िक सिंक, सिंक फीचर्स है यहाँ पे स्टार्ट करना पड़ेगा। तो मैं स्टार्ट कर दिया, तो देखिए ये कलर अभी चेंज हो रहा है मेरा वोकल के साथ। तो ये इस तरह से काम करता है। और एक बात है कि इसका जो मतलब माइक है वो फ़ोन का ही माइक यूज़ करता है, इसका कोई इनबिल्ट कोई भी माइक नहीं है।
तो ये, ये, ये मुझे एक थोड़ा सा दिक्कत लगा कि आपको फ़ोन से ही इसको कनेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद ही मतलब ये काम करेगा। वैसे काम बहुत ही अच्छा कर रहा है, जैसे आप देख सकते हो मैं स्पीड में जब बात करता हूँ तो स्पीड में कलर चेंज हो रहा है, और धीरे धीरे जब बात करूँगा तो ये धीरे धीरे कलर चेंज होगा। तभी मैं कोई भी म्यूज़िक प्ले नहीं कर रहा हूँ। तो और थोड़ा फीचर्स मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जैसे ये है डिमर, तो इसको आप अगर इस तरफ से स्वीप करोगे तो यहाँ पर आपको इस तरह से सर्कल नज़र आएगा और आप ऐसे लाइट का कलर आराम से ऐसे चेंज कर सकते हो, जो भी कलर आपको चाहिए। जैसे मैंने रख दिया ये ऑरेंज पे, तो ये ऑरेंज हो चुका है और मैं यहाँ से ब्राइटनेस को कम या ज़्यादा कर सकता हूँ।
गाइस यही था इस वीडियो में, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। Alexa turn off light.
Okay.
तो बाय बाय।